हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम अपने इस लैपटॉप में Windows 10 को इंस्टॉल करेंगे। Windows 10 को इंस्टॉल करने के लिए आपको एक Windows 10 की बूटेबल पेन ड्राइव बनानी होगी। तो पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे आप बूटेबल पेन ड्राइव बनाओगे। Windows 10 की बूटेबल पेन ड्राइव बनाने के लिए आपके पास एक फिजिकल पेन ड्राइव होनी चाहिए एट जी बी की, कम से कम एट जी बी की पेन ड्राइव होनी चाहिए वो। सबसे पहले आप अपनी पेन ड्राइव को अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप जिसमें भी आप, आ, Windows 10 का बूटेबल पेन ड्राइव बना रहे हो उसके अंदर कनेक्ट कर लो। जैसे कि मैंने अभी अपनी पेन ड्राइव जो है वो कनेक्ट कर ली है। ये मेरी पेन ड्राइव आप देख सकते हैं कनेक्ट हो चुकी है। मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। ये मेरी यूएसबी पेन ड्राइव है एट जी बी की। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, इस प्रोसेस के अंदर जब आप Windows 10 का बूटेबल पेन ड्राइव बनाओगे, अगर आपकी पेन ड्राइव में कोई इंपॉर्टेंट डेटा है तो आप उसको बैकअप बना के कहीं रख लो, क्योंकि इसमें क्या होता है कि जो आपका पेन ड्राइव है, पेन ड्राइव होता है वो फॉर्मेट होता है। जैसे कि ये मेरा डेटा पड़ा हुआ है इस पेन ड्राइव के अंदर। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, इस यूएसबी पेन ड्राइव को पहले फॉर्मेट करूंगा ताकि जब बूटेबल पेन ड्राइव मैं बनाऊंगा तो उस टाइम कोई एरर ना आए। तो ये आपने एक चीज़ का ध्यान रखना है कि केयरफुली अपनी पेन ड्राइव को ही फॉर्मेट करना। जैसे कि ये मेरी एट जी बी की पेन ड्राइव है, इस पर मैं राइट क्लिक करूंगा, यहाँ पे फॉर्मेट का ऑप्शन आ जाएगा। पहले मैं एक बार अपनी पेन ड्राइव को फॉर्मेट कर देता हूँ। क्विकली फॉर्मेट हो जाएगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, एक मिनट से भी कम का टाइम लेगा ये फॉर्मेट होने में। फॉर्मेट हो चुका है, ओके पे क्लिक करेंगे, क्लोज करेंगे तो अब पूरी जो पेन ड्राइव है वो एकदम खाली पड़ी है, सारा स्पेस फ्री है। पेन ड्राइव मैंने कनेक्ट कर, आ, कर लिया पहले ही। उसके बाद ब्राउज़र ओपन करना है आपने और यहाँ पे आप लिखोगे Windows 10। यहाँ पे आपको माइक्रोसॉफ्ट की ऑफिशियल वेबसाइट मिल जाएगी, इस पर आपने क्लिक करना है पहले वाले लिंक पे। उसके बाद आपने माइक्रोसॉफ्ट की वेबसाइट के अंदर स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा ये वाला, create Windows 10 installation media, download tool now पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपका टूल डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। ये रहा वो टूल, मीडिया क्रिएशन टूल। इस पर आपने क्लिक करना है डाउनलोड होने के बाद, और क्लिक करने के बाद आपने थोड़ा वेट करना है, 10 से 15 सेकंड का वेट करना, क्योंकि वो थोड़ा टाइम लेता है। देखिए यहाँ पे सेटअप स्टार्ट हो चुका है। ये जो सेटअप है थोड़ा स्लो चलता है, थोड़ा टाइम टेकिंग प्रोसेस है, तो आपको पेशेंटली वेट करना है, इसमें टाइम लगता है। इसके बाद आपने एक्सेप्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेंगे, आपने सेकंड वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है, create installation media USB flash drive. इसको टिक करके आपने नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ये पूछेगा कि आप कौन सा लैंग्वेज चेंज करना चाहते हो या फिर ऑपरेटिंग सिस्टम बिट चेंज करना चाहते हो या फिर दोनों आपको 32 बिट और 64 बिट दोनों इंस्टॉल करने हैं। तो आप बिट सेलेक्ट कर लेना 64 बिट, और उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना। अब यहाँ पर आपको पूछेगा कि आपको यूएसबी फ्लैश ड्राइव बनानी है Windows 10 की, और यहाँ पे देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि आपको मिनिमम एट जी बी की जो पेन ड्राइव वो होनी चाहिए। दूसरा है यहाँ पे है आईएसओ, अगर आपको Windows 10 का आईएसओ इमेज डाउनलोड करना है तो आप वो भी कर सकते हो, बट अभी हम पेन ड्राइव को बूटेबल बनाएंगे। तो फर्स्ट वाला ऑप्शन आपने सेलेक्ट करके नेक्स्ट पे क्लिक करना है।
आप यहाँ पे देखिए इसने ऑटोमेटिकली मेरी यूएसबी पेन ड्राइव डिटेक्ट कर ली, जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। ये जो मेरी यूएसबी पेन ड्राइव है, इसका जो ड्राइव लेटर है आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है एन, ठीक है, और यहाँ भी जो मेरा ड्राइव लेटर मेंशन है वो एन है। तो ये ऑटोमेटिकली आपकी जो यूएसबी पेन ड्राइव होगी उसको डिटेक्ट कर लेगा। अगर ये नहीं कर पा रहा तो रिफ्रेश कर लेना एक बार, तो ये डिटेक्ट कर लेगा। उसके बाद आपने नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। आप देखिए ये जो प्रोसेस है वो स्टार्ट हो चुका है। बूटेबल पेन ड्राइव जो है वो बनना स्टार्ट हो चुकी है और इसमें आपका मिनिमम आधा घंटा लग जाएगा पूरी बूटेबल पेन ड्राइव बनने में। और जैसी आपकी बूटेबल पेन ड्राइव रेडी हो जाएगी उसके बाद आप उस पेन ड्राइव के थ्रू किसी भी सिस्टम में, किसी भी लैपटॉप में Windows 10 को ईजिली इंस्टॉल कर सकते हैं। तो मैं वीडियो थोड़ी फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ। पेन ड्राइव रेडी होने के बाद आपको उस पेन ड्राइव को अपने लैपटॉप के यूएसबी पोर्ट में कनेक्ट करना होगा और मेक श्योर कि आपने अपना चार्जर कनेक्ट किया हो अपने लैपटॉप में। अब आपको अपने लैपटॉप में बूट मेन्यू ओपन करना है। मैं लेनोवो का लैपटॉप यूज़ कर रहा हूँ और यहाँ पे जो ये F12 की है इससे बूट मेन्यू ओपन होता है। आपके लैपटॉप में कोई और भी की हो सकती है। तो पहले मैं लैपटॉप को ऑन करता हूँ और उसके बाद ऑन करते ही आपने F12 की जो बूट की होती है उसको प्रेस करना है कंटिन्यूसली। और यहाँ पे मेरी बूट स्क्रीन खुल गई, बूट मैनेजर। अब यहाँ पे आप जो मेरा यूएसबी पेन ड्राइव है सैनडिस्क का, इसको सेलेक्ट करूँगा। ये देखिए सैनडिस्क की पेन ड्राइव है, इसको सेलेक्ट करके एंटर पे प्रेस करेंगे ताकि पेन ड्राइव से बूट हो जाए। थोड़ा वेट करना है आपने, अभी वो पेन ड्राइव से बूट होगा, उसकी जो फाइल है उनको रीड करेगा, जो पेन ड्राइव में जो आपकी फाइल है बूटेबल फाइल्स उनको रीड करेगा। आप देखिए यहाँ पे लोडिंग स्टार्ट हो चुका है और मेरी पेन ड्राइव से ये सिस्टम बूट हो गया। देखिए यहाँ पे विंडोज़ स्टार्टअप ओपन हो चुका है। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, उसके बाद इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करेंगे। मैं आपको जल्दी से सारे जो भी स्टेप हैं सारे इस वीडियो में कवर कर दूंगा ताकि आपको ज़्यादा टाइम वेस्ट भी ना हो। स्टार्टअप स्टार्ट हो गया है, नीचे देख सकते हैं आप। अब यहाँ पे आपने जो लिखा हुआ है I accept term condition, इसको टिक करके नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपने कस्टम वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, ये जो नीचे कस्टम वाला ऑप्शन है। जैसे इस पर क्लिक करोगे आपकी हार्ड डिस्क शो कर देगा। मेरे केस में ऑलरेडी पार्टीशन बने हुए थे हार्ड डिस्क के अंदर, तो इसलिए सारे पार्टीशन दिखा रहा है। आप चाहे तो सारे पार्टीशन को डिलीट कर सकते हैं, जैसे कि सेलेक्ट करके उसको डिलीट पे आप सेलेक्ट कर लोगे तो आप एक एक करके सारे पार्टीशन को डिलीट कर सकते हैं। अगर आपको एक न्यू फ्रेश ऑपरेटिंग सिस्टम अपने सिस्टम में इंस्टॉल करना है तो मैं एक बार सबको डिलीट कर देता हूँ सारे पार्टीशंस को।
आप चाहे तो बिना डिलीट किए हुए भी इंस्टॉल कर सकते हैं। तो मैंने सारे पार्टीशन डिलीट कर दिए, अनएलोकेटेड स्पेस में आ चुका है। अब मैं एक नया पार्टीशन क्रिएट करूंगा, न्यू पे क्लिक करके, और मैं एक ही पार्टीशन बना रहा हूँ तो मैं सारा जो भी स्पेस है एक ही पार्टीशन को दे दूंगा। अब यहाँ पे मेरा जो पार्टीशन है वो रेडी हो चुका है। इसके बाद आपने नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करते ही प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। इसके बाद अब आपको कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, सारा प्रोसेस अपने आप होगा। आधे घंटे का टाइम लग जाता है इसके अंदर। मैंने सारी वीडियो फास्ट फॉरवर्ड कर दी है। अब ये ऑलमोस्ट इंस्टॉल हो चुकी है मेरा ऑपरेटिंग सिस्टम। अब यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन को टिक करना है और आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो इंस्टॉल हो जाएगा आपके लैपटॉप में।